हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारे चैनल शोपिंग लवर पर दोस्तों हमारे चैनल पर ओनलाइन और ओफलाइन शोपिंग द्वारा मंगवाएगे पड़क्ट का रिवीव करके बताया जाता है अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल उसको करेंगे आज ओपन और करेंगे रिवीव उसकी क्वालिटी चेक करेंगे तो चलिए दोस्तों इसे ओपन करते हैं तो यह जो परड़क्ट है मैंने फ्लिप कार्ट से लिया है 750 के करीब मेरे को यह इसका रेट प्राइस मिला है तो पॉली सेट नाम अच्छा है कंपनी का तो देखते हैं आज यह परड़क्ट अपनी उमीदों पर खड़ा उतरता है या नहीं तो यह पिंक कलर में मेरे को मिला है और दूसरे कलर के भी ऑप्शन्स थे तो यह देखिए एक रिफिल के साथ हिन्हों ने भेजा है और एक एक एक्स्टर रिफिल पी दिया है तो यह उपर पॉली सेट की इनकी मार्किंग भी की गई है देखिए दूसरा इनकर फिल है पैकिंग बिल्कुल बंद है और यह इनका बकेट को भी देख लेते हैं डिजाइनिंग अच्छी है और बड़े वील दिये गए हैं देखिए और यह देखिए इस मोडल में एक खासित आप देखेंगे इनके अलग-अलग दोनों पार्ट हैं एक पार्ट में आप स्पिन को ड्राइ कर सकते हैं और दूसरे पार्ट में रिफिल को वाटर से क्लीन कर सकते हैं तो यह देख लिए नीचे से भी तो यहां से आप पानी निकाल सकते हैं जो भी गंदा पानी रहेगा जो इसकी refill microfiber की quality रहती है microfiber का यह होता है तो इसका आप handle देख लेते हैं काफी बड़ा दिया गया handle comparison to other magic mode तो यह देखिए एक spring साथ में attach है जो automatic इसको वापिस अपने bucket के साथ attach कर लेता है और यह इसका handle है दो refill bucket with wheel और अब हम देखते हैं और क्या साथ में दिया गया है यह warranty card है और इसको कैसे use करना है उसके instruction के बारे में भी साथ में उसी warranty card में बताया गया है तो देख लीजी instruction भी इसके उपर दिये गए है और polyset की marking भी उपर दी गई है अब हम road fit करते हैं और उसके उपर refill fit करेंगे और इसे use करके देखेंगे यह कैसा चलता है तो इनका जो road का quality है वो ज़्यादा heavy नहीं है बहुत हलका लग रहा है एक पर fit कर लेते हैं उसके बाद इसको check करते हैं handle भी ठीक है और यह locking system है road का quality इतना अच्छा नहीं लग रहा है बहुत हलका है bucket की quality कुछ ठीक है तो इसको अभी fit कर लेते हैं दो size में हमें यह मिला था इसको assemble करना है और इसका front का part इसमें insert कर देना है तो यह देखिए इसमें direct है आपको अंदर fit करना है direct इस तरह है और यह इतना में को मजबूत नहीं लग रहा है यह देखिए यह बीच में slip भी हो रहा है और पूरी तरह यह tight नहीं हो रहा है तो हमने पहले ही जो guess किया था इसके quality के बारे में इसकी road की quality बहुती cheap है ज्यादा heavy नहीं है और इसका यह देखिए यह slip भी हो रहा है तो यह देखिए bucket का quality ठीक है लेकिन जो यह road है वो बहुती hulky quality का है ज्यादा strong नहीं है तो हमारे इस channel का main मकसद ही आपको वीडियो के थूँ यह बताना है product का review करके बताना है आगे आपका decision होना है कैसे आपने यह product लेना है या नई तो दोस्तों यह था हमारा आज का product और हमारा आज का वीडियो आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें जुरूर बताए हमारे चैनल को like करें सब्सक्राइब करें तो मिलेंगे next नई वीडियो में next नई product के साथ धन्यवाद दोस्तों कि एता है